Hello welcome guys, आज हम इस वीडियो में जानेंगे दिल्ली सबॉर्डिनेट सर्विस सिलेक्शन यानी कि DSSB की एडमिट कार्ड जारी हो चुकी है। कई प्रकार की बैरियर्स वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया था जिसकी एडमिट कार्ड एक्टिवेट हो चुकी है। एग्जामिनेशन डेट कब है और कैसे अपने एडमिट कार्ड को आप डाउनलोड करेंगे और एग्जाम में किस प्रकार से कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर आप शामिल होंगे, कंप्लीट जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है जहां से आप अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले थोड़ी सी इस वैकेंसी के बारे में जान लेते हैं ताकि ये नॉलेज हो जाएगी कौन सी वैकेंसी की एडमिट कार्ड अभी प्रेजेंट टाइम में जारी होने वाली है और इसका कब एग्जाम डेट जारी किया गया है। तो फिलहाल ये नोटिस जारी की गई है 30/10/2023 को। इसमें बताया गया है कि DSSB की ओर से जो वैकेंसी जारी की गई थी जिसकी पोस्ट कोड यहाँ पे आपको दिखाया गया है, इसकी एग्जामिनेशन जो डेट है 19 से 29 नवंबर 2023 को एग्जाम होगा। इसमें कई प्रकार की बैरियर्स वैकेंसी पोस्ट एक्टिवेट किया गया था जिसकी आपको एडवर्टीजमेंट नंबर नीचे यहाँ पे दिखाया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बात करते हैं 19 तारीख को जो एग्ज़ाम होने वाला है, 19 नवंबर में संडे को ये एग्ज़ाम होगा। शिफ्ट सेकेंड में एग्ज़ाम होगा, 2 से 4 बजे तक ये एग्ज़ाम चलेगा, जिसकी एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और ये पोस्ट कोड है, टायर फर्स्ट की एग्ज़ाम है, पंद्रह स्लैश बाईस ये पोस्ट कोड है। आप जो भी कैंडिडेट इसमें आवेदन अप्लाई किए हैं जिसकी post name junior labour welfare inspector की पोस्ट है, डिपार्टमेंट DTC है। इसके लिए आपने फॉर्म अप्लाई किया है तो इसकी एग्जामिनेशन जो डेट है 19 नवंबर 2023 सेकेंड शिफ्ट में एग्जाम होगा, 2 से 4 बजे तक ये एग्जाम चलेगा। इसी प्रकार 23 को जो एग्जाम होने वाली है फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्ट में एग्जाम होगा। फर्स्ट शिफ्ट की जो समय है 9 बजे से 12 बजे तक चलेगा। सेकंड शिफ्ट की जो समय है 2 से 5 बजे तक चलेगा। इसकी पोस्ट कोड यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें टायर सेकेंड की एग्जाम होने वाली है। फर्स्ट टायर की जो एग्जाम है वो कंप्लीट हो चुकी है, जिसकी पोस्ट कोड यहाँ पे दिख जाएगा। आप इस पोस्ट के लिए आवेदन किए हैं जिसमें मैनेजर IT की पोस्ट जारी की गई है और मैनेजर इलेक्ट्रिकल की पोस्ट एक्टिवेट की गई है। फर्स्ट टायर की जो एग्जाम है यानी कि पहली बार एग्जाम जिनका भी है 24 नवंबर 2023 है, ये भी फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट में कराई जाएगी। साढ़े आठ से साढ़े दस बजे का टाइम दिया गया है फर्स्ट शिफ्ट की और सेकंड शिफ्ट साढ़े बारह से ढाई बजे तक का है। एडवर्टीजमेंट नंबर यहाँ पे मिलेगा, पोस्ट कोड आपको यहाँ पे मिल जाएगा। इसमें अकाउंटेंट की पोस्ट एक्टिवेट की गई है और इसमें फिल्टर सुपरवाइजर के पोस्ट एक्टिवेट किया गया है। ये राज्य सैनिक बोर्ड का है और ये डीजेबी का है। जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई किए हैं पहले आप वेरीफाई करेंगे तो यहाँ पे पोस्ट कोड मिलेगा आपको, उससे वेरीफाई करेंगे। और यहाँ पे एडवर्टीजमेंट नंबर, क्योंकि DSSB की ओर से बहुत सी वैकेंसियाँ जारी हो चुकी हैं तो बहुत से लोग कंफ्यूज हैं, तो अपने डिटेल्स को वेरीफाई और चेक करने के लिए आप दो चीज़ को ज़्यादा ध्यान दीजिए, एडवर्टीजमेंट नंबर और पोस्ट कोड और पोस्ट नेम। यदि आप इतना चेक करके वेरीफाई कर लेते हैं तो आप बिल्कुल आसानी से अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। ये टायर फर्स्ट की एग्जामिनेशन है, जो भी कैंडिडेट टायर फर्स्ट की एग्जामिनेशन अभी तक नहीं दिए हैं वो कंफ्यूज हैं कि कब एग्जाम होगा, तो ये चेक कर सकते हैं।
इसके बाद 28 नवंबर को एग्जाम होगा। फर्स्ट और सेकंड दोनों शिफ्ट में एग्जाम होगा। एग्जामिनेशन की जो समय है साढ़े आठ से साढ़े दस और साढ़े बारह से डेढ़ बजे तक है। इसके एडवर्टीजमेंट नंबर ये है और इसका टायर सेकेंड का एग्जाम होने वाला है, जो कि पोस्ट कोड यहाँ पे आपको मिल जाएगा। डिप्टी मैनेजर ट्रैफिक की पोस्ट एक्टिवेट की गई है। यदि इसमें आवेदन किए हैं तो ये टायर सेकेंड के एग्जाम आप यहाँ से चेक कर सकते हैं और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके एग्जाम में शामिल होंगे। इसी प्रकार उनतीस तारीख की जो एग्जाम है ये टायर सेकेंड की ही एग्जाम है। मैनेजर ट्रैफिक की पोस्ट के लिए वैकेंसी जारी किया गया था, जिसकी शिफ्ट फर्स्ट और सेकेंड है। सेम एडवर्टीजमेंट नंबर मिल जाएगा, पोस्ट कोड अलग मिलेगा। जो भी कैंडिडेट फर्स्ट टायर के एग्जाम दिए हैं वो एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। ऊपर यहाँ पे आप चेक करेंगे, ये ऑनलाइन आपके एग्जामिनेशन के लिए एडमिट कार्ड जारी किया गया, जिसमें साफ साफ बताया गया है Delhi subordinate service selection board की ओर से ये एग्जामिनेशन जो जारी की गई है वेरियस पोस्ट के लिए डिपार्टमेंट की ओर से ये वैकेंसी जारी किया गया है। ऑनलाइन के मोड पे आप एग्जाम देंगे, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट है। एग्जामिनेशन के लिए अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करके एग्जाम में आप शामिल होंगे, जिसमें अपने एडमिट कार्ड और अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स को लेकर जाएंगे। जैसे आईडी प्रूफ में ओरिजिनल कोई भी डॉक्यूमेंट्स आप लेकर जाके एग्जाम में शामिल हो सकते हैं। इसके बाद अगर आप सेकेंड टायर की भी एग्जाम क्वालिफाइड कर जाते हैं तो आपका इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। यदि आप फर्स्ट टायर का एग्जाम दे रहे हैं तो फर्स्ट टायर एग्जाम दीजिए, इसके बाद सेकंड टायर की एग्जामिनेशन डेट जारी होगा, वो भी क्वालिफाइड करिए, इसके बाद आपका इसमें होगा सिलेक्शन। तो ये DSSB की डिटेल्स थी। अब यहाँ पे जानेंगे कैसे एडमिट कार्ड को चेक करेंगे। तो एडमिट कार्ड चेक करने के लिए इसका लिंक हमने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया है। यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले एप्लीकेशन नंबर आप लिखेंगे, इसके बाद यहाँ पे अपना डेट ऑफ बर्थ लिखेंगे, नीचे आपको कैप्चा मिल जाएगा, आपको इस बॉक्स में लिखनी है। एग्जाम से चार दिन पहले आपकी एडमिट कार्ड एक्टिवेट होगी। जैसे आपका 19 को एग्जाम है तो 19 से चार दिन पहले आपकी एडमिट कार्ड डाउनलोड होगा। इसके लिए कंफ्यूज मत होइएगा कि अगर आप आज से चेक कर रहे हैं तो एडमिट कार्ड नहीं डाउनलोड हो रहा है तो आप घबराने लगे कि हमारा एडमिट कार्ड क्यों नहीं डाउनलोड हो रहा है। एग्जाम जिस डेट में रहेगा आपको मैसेज मिलेगा आपके मोबाइल नंबर और मेल आईडी पर, उस डेट से चार दिन पहले आपकी एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगी। फिलहाल गाइस अभी एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, इसलिए हम आपको यहाँ पे लाइव दिखा नहीं पाएंगे। जैसे ही एडमिट कार्ड डाउनलोड होना स्टार्ट होता है हम आपको डाउनलोड करके दिखाएंगे, लाइव प्रोसेस दिखाएंगे कैसे अपने एडमिट कार्ड को चेक करेंगे। वैसे DSSB की पिछली जो वैकेंसी थी उसकी एडमिट कार्ड डाउनलोड करके हमने आपको दिखाया है, इस वीडियो के नीचे उसका लिंक मिल जाएगा, आप यदि उसको भी देख लेंगे तो बिल्कुल आसानी से अपने एडमिट कार्ड को चेक कर सकते हैं। यदि आपको पासवर्ड नहीं पता है तो अपने पासवर्ड या अपने रजिस्ट्रेशन आईडी को भी फॉरगेट कर सकते हैं, दोबारा से आप प्राप्त कर सकते हैं। तो ये एडमिट कार्ड पिछले पोस्ट के लिए मैंने दिखाया था कैसे डाउनलोड किया जाएगा, अगर आप ये देखना चाहेंगे तो जरूर वॉच कर सकते हैं। सो गाइस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो पसंद है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, कोई सवाल होता है तो कमेंट कीजिएगा एंड इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय, जय हिंद।